दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की सबसे बड़ा एनबीएफसी कंपनी के बारे में, जिसका नाम है power finance corporation limited, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं PFC लिमिटेड, करेक्ट। और यहाँ पे इसका जो सब्सिडरी है आरईसी लिमिटेड, उसके ऊपर ऑलरेडी मैं टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस का वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग जाके देख सकते हो। और यहाँ पे काफी ज्यादा कमेंट सेक्शन में सजेशन आया हुआ था कि PFC के ऊपर यहाँ पे वीडियो बनाने के लिए, और ये हम लोग का जो फ्राइडे को 9:30 में हम लोग का लाइव स्ट्रीमिंग होता है, उसमें भी काफी सारा सजेशन आया हुआ था। तो this is a time कि मैं इस, मैं इसके ऊपर अच्छा खासा एनालिसिस करके आपको शो करूँ, आपके साथ सामने प्रेजेंट करूँ। और यहाँ पे आप लोग को काफी ज्यादा अच्छा खासा इंफॉर्मेशन मिलने वाली है, चाहे वो शॉर्ट टर्म टारगेट हो, चाहे वो Long term टारगेट हो, चाहे वो मिड टर्म टारगेट हो। और यहाँ पे जितना अच्छा खासा उछाल दिखाया हुआ है PFC, उसके ऊपर आप लोग को कैसे रिएक्ट करना चाहिए, कैसे आप लोग को रिस्पॉन्ड करना चाहिए, तो उसको हिसाब से आप लोग को यहाँ पे काम बहुत आने वाला है ये वाला वीडियो। तो आखिर तक वीडियो के साथ बने रहिएगा, मैं ये मैं आशा करता हूँ, सो that आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन सही से मिल सके। नमस्कार दोस्तों, Market Delight में मैं आपका फिर से स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करेंगे power finance corporation यानी कि PFC लिमिटेड के बारे में। तो आज फॉर द प्रैक्टिस हम लोग चलते हैं इसका एनुअल रिपोर्ट पे। तो एनुअल रिपोर्ट इसका क्या बोल रहा है, जैसे कि सबसे पहले हम लोग का ग्रुप का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे कि आप लोग को पता ही है, एसोसिएट्स के साथ, जैसे कि अल्ट्रा मेगा प्रोजेक्ट के साथ काम करता है, फिर सब्सिडरी के साथ काम करता है और जॉइंट वेंचर के साथ काम करके अपना बिजनेस में ये टिका हुआ है, राइट। और यहाँ पे अगर बात किया जाए कि जितना अच्छा यहाँ पे जो मेजोरिटी सेक्टर है, इसका जो फोकस है वो गवर्नमेंट सेक्टर के ऊपर है। ये मेरे को कैसा पता चला, इसका जो दूसरा वाला जो फ्लो चार्ट है या इसका जो चार्ट के हिसाब से मैं बात करूंगा, तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि जो, जो डिसबर्समेंट जो हुआ है यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर में सबसे ज्यादा हुआ है 87% के हिसाब से, अगर सेक्टर वाइज बात किया जाए, और प्राइवेट सेक्टर में हुआ है सिर्फ और सिर्फ 13% के हिसाब से, करेक्ट। और यहाँ पे स्कीम वाइज अगर देखा जाए डिस्ट्रीब्यूशन, तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा 53% पावर जनरेशन कंपनी को इसका जो रेवेन्यू आता है, इसका जो बिजनेस है, राइट। और यहाँ पे 36% डिस्ट्रीब्यूशन के साथ है, और ट्रांसमिशन जो कि सबसे ज्यादा मार्जिन देता है उसके साथ सिर्फ और सिर्फ 10% के हिसाब से है, करेक्ट। तो यहाँ पे गवर्नमेंट सेक्टर के साथ ये जुड़ा हुआ है, तो गवर्नमेंट का जो भी मैनेजमेंट होगा उसके हिसाब से ये काम करेगा, ये तो नक्की है। तो उसके बाद ही आप लोग का यहाँ पे उस हिसाब से दिमाग में सोचना है कि कैसे ये रेवेन्यू जनरेट कर सकता है और किस हिसाब से इसका कैश फ्लो आने वाला है। और यहाँ पे असेट्स, जो लोन असेट किस किस को दिया हुआ है उसमें भी देखे, अगर आप लोग देखोगे तो 83% आपको गवर्नमेंट सेक्टर के हिसाब से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। और यहाँ पे प्राइवेट सेक्टर को अगर लोन डिस्ट्रीब्यूट हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ 17% के हिसाब से, करेक्ट। और यहाँ पे अगर स्कीम वाइज बात किया जाए लोन किसको दिया गया है, तो आ, सबसे ज्यादा दिया हुआ है 58% जनरेशन को, पावर जनरेशन कंपनी को, और ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन में यहाँ पे 30% दिया गया है, और रिन्यूएबल एनर्जी में सिर्फ और सिर्फ 11% दिया जाए, और इसमें इंक्लूडिंग है हाइड्रो पावर, करेक्ट। तो यहाँ पे अगर बात किया जाए उस हिसाब से तो गवर्नमेंट सेक्टर के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा डिपेंड करता है, और यहाँ पे जो गवर्नमेंट सेक्टर से जिस हिसाब से वहाँ पे रूल रेगुलेशंस और बहुत सारा कैश फ्लो में जो नेगलेशी होता है उसको अगर थोड़ा सा अच्छे से मैनेज कर कर दिया जाए तो यहाँ पे PFC लिमिटेड में अच्छा खासा इनकम आ सकता है। और यहाँ पे अगर रेटिंग के ऊपर बात किया जाए, चाहे डोमेस्टिक कर लीजिए या इंटरनेशनल कर दीजिए, मैक्सिमम टू मैक्सिमम अच्छा खासा रेटिंग यहाँ पे दिख जाएगा। तो उस रेटिंग के हिसाब से जो आप लोग का जितना एजेंसी होता है उसका रेटिंग के रेटिंग के हिसाब से कोई उतने प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पे लोन सैंक्शन के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे आप लोगों को दिखेगा 2019 एंड 20 में अच्छा खासा यहाँ पे बढ़त हुआ है। और 2019-20 की मैं बात कर रहा हूँ। और यहाँ पे लोन डिसर्व के बारे में बात किया जाए तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि 19-20 में यहाँ पे भी अच्छा खासा बढ़त हुआ है, करेक्ट। और यहाँ पे इसका जो फिनेंशियल के ऊपर हम लोग थोड़ा सा देखेंगे तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि जो लोन असेट बुक है उसका उसमें भी थोड़ा सा बढ़ा हुआ है। और यहाँ पे टोटल इनकम के ऊपर बात किया, जो रेवेन्यू के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे भी 33,371 के हिसाब से यहाँ पे बढ़ा हुआ है। और पीएटी जो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स रहता है तो ईयर ऑन ईयर यहाँ पे 18.67 के हिसाब से यहाँ पे सीएजीआर के हिसाब से ये वृद्धि घटा है जो कि इंप्रूव हुआ है। लेकिन अगर बात किया जाए 2019-20 की तो 2018-19 के हिसाब से यहाँ पे घटा हुआ है। तो एक हम लोग अपॉर्चुनिटी के हिसाब से इसको लेना चाहिए, ऑफकोर्स लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो इसका बिजनेस मॉडल है काफ़ी ज़्यादा भरोसेमंद है। और यहाँ पे काफ़ी जो आप लोग बोल सकते हो कि पावर जनरेशन कंपनी एक काफ़ी कैपिटल इंसेंटिव सेक्टर है। तो यहाँ पे जितना ज़्यादा लोन यहाँ पे जाएगा, लोन यहाँ पे अप्लाई होगा, सैंक्शन होगा, उस हिसाब से इस कंपनी को इंटरेस्ट आता रहेगा, करेक्ट। तो इसका मैं बिना टाइम वेस्ट के आपको लेना चाहूँगा इसका स्क्रीनर डॉट कॉम पे। तो स्क्रीनर डॉट कॉम के आपको दिखेगा thirty thousand nine hundred and eighty one crore का कंपनी है, करेक्ट। और ये डेट लिया हुआ है six thousand six lakh thirty eight thousand three hundred eight crore. इसका यहाँ पे डेट देखना तो बनता नहीं है बिकॉज एक फिनांस कंपनी है, nbfc कंपनी है, तो यहाँ पे हम लोग डेट बिल्कुल भी नहीं देख सकते। और डेट टू इक्विटी रेशियो निकल के आता है 11.3। तो यहाँ पे हम लोग का इसका तो डिस्कशन की बात ही नहीं है, क्योंकि इसका काम ही है डेट लेके बाकी जिस जिसको यहाँ पे सैंक्शन होता है उसको डेट देना, और यही उसका असेट है, करेक्ट। और यहाँ पे आरओसी के ऊपर बात किया जाए 8.91% के हिसाब से। अगर पीएस कंपैरिजन आप लोग करोगे तो यहाँ पे फिनेंस जो टर्म लेंडिंग इंस्टीट्यूशन के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा तो आपको टूर फाइनेंस कॉर्पोरेशन के ऊपर ही आएगा, और शायद सेकेंड हाईएस्ट जो है वो power finance corporation के हिसाब साथ है। और यहाँ पे जो पी पी रेशियो के ऊपर बात किया जाए, प्राइस टू अर्निंग रेशियो, तो काफ़ी और काफ़ी सस्ता वैल्यूएशन पे ये ट्रेड कर रहा है। तो इसका टारगेट क्या होने वाला है मैं आपको बताने वाला हूँ उसको टेक्निकल एनालिसिस में, यहाँ पे तो पता नहीं चलेगा। और यहाँ पे फ्री कैश फ्लो के ऊपर बात किया जाए, लास्ट तीन साल का ऊपर बात कर ली कर लीजिए, और यहाँ पे लास्ट पाँच साल के ऊपर बात कर लीजिए तो आपको नेगेटिव ही दिखेगा। उसके पीछे रीजन क्या है ऑलरेडी मैं हर फिनांस वीडियो में बताता हूँ, यहाँ पे बता देता हूँ।
कि जब भी कंपनी यहाँ पे लोन देती है तो उसके पास जो पैसा आता है वो ईएमआई के हिसाब से आता है, इंस्टॉलमेंट के हिसाब से आता है, राइट। तो इसी, इसके लिए इसका जो कैश फ्लो है इसमें नेगेटिव आप लोग को दिखेगा। और अर्निंग पर शेयर के ऊपर बात किया जाए thirty, thirty seven point six percent के हिसाब से है। और यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग में तो बात बोलना ही नहीं है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में काफ़ी ज़्यादा अच्छा खासा यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग है और यहाँ पे प्लेस परसेंटेज के हिसाब से कंप्लीटली जीरो दिखेगा। और यहाँ पे मैं इन्वेस्टर्स में जाके आप लोगों को दिखाना चाहूँगा कि जो प्रोमोटर होल्डिंग है यहाँ पे 65.92% था 2017 में, ये सीधा घट के तीन साल में 55.99 हो गया, जो कि लगभग 10% के हिसाब से प्रोमोटर होल्डिंग घटा हुआ है। तो यहाँ पे प्रोमोटर होल्डिंग घटना यहाँ पे उतना ज़्यादा इशू नहीं है, बिकॉज वो जो प्रोमोटर है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का ही ये प्रोमोटर, प्रोमोटर है। और यहाँ पे एफ आई ए के ऊपर बात किया जाए, उनका जो स्टेक होल्डिंग है यहाँ पे अच्छा खासा बढ़ा हुआ है, राइट। तो उसके हिसाब से भी हम लोग यहाँ पे एक पॉजिटिव सेंस में देख सकते हैं, जैसे UBS principal capital Asia limited यहाँ पे अच्छा खासा यहाँ पे इंप्रूव किया गया अपना स्टेक होल्डिंग, करेक्ट। और यहाँ पे डीआईए के ऊपर बात किया जाए उसमें भी लगभग आठ की साढ़े सात परसेंट के आसपास में यहाँ पे इंप्रूव हुआ है। और L I C corporation of India, जो life insurance corporation of India की बात कर लो या H D F C trustee company के ऊपर बात कर लो, तो सबके सब यहाँ पे अपना जो स्टेक होल्डिंग है बढ़ाए हुए हैं। और पब्लिक के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे बीच में बढ़ा हुआ था फिर घटा हुआ था, कंसिस्टेंट तो नहीं है, बट स्टिल ये अभी तीन साल के बीच में बात करें तो जितना जिस जिसमें शुरू हुआ था उतने में आसपास में ख़त्म हुआ है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में भी हम लोग एक बुलिश संकेत जरूर मिल रहा है। और प्रॉफिट लॉस के ऊपर हम लोग अगर बात करें तो यहाँ पे आप लोग को दिखेगा कि कंसिस्टेंटली ग्रोइंग प्रॉफिट, और लेकिन यहाँ पे जो 2019 है, 2019 के बाद 2020 में यहाँ पे गिरावट आया हुआ है, जैसे कि हम लोग एनुअल रिपोर्ट में ऑलरेडी देख चुके हैं। बट 2021 में जो रिजल्ट निकलेगा वो अच्छा खासा आपको रिजल्ट दिखाएगा, बिकॉज ऑलरेडी लास्ट 12 मंथ में 8,999 करोड़ का प्रॉफिट यहाँ पे शो कर चुका है, करेक्ट। तो fundamentally and financially it is very strong company और Long term investment के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। लेकिन एक चीज़ जो मेरे को अटकता है, जो मेरे को नेगेटिव लगता है, दैट इज योर आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंपनी। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कंपनी में अगर कंपनी जितना भी अच्छा परफॉर्म कर ले, वहाँ पे कहीं ना कहीं दूसरा दूसरा प्रेशर रहता है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे बात किया जाए तो थोड़ा सा दिक्कत की बात हो सकती है, करेक्ट। ये मेरा मानना है, एक्सेप्ट एसबीआई का, और यहाँ पे बाकी हर जगह में इसका प्रेशर रहता है, दूसरा वाला प्रेशर, तो यहाँ पे थोड़ा सा सजाग रह के हम लोग को काम करना ज़्यादा जरूरी है। फाइव एट थर्टीन का जो टेक्निकल एनालिसिस है तो उसके हिसाब से अभी भी कंटिन्यू करेगा, ये वाला जो ट्रेंड है अभी भी कंटिन्यू करेगा, आगे बहुत बढ़ेगा। ये वाला जो बहुत लंबा कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट हुआ है उसका इंटेंसिटी अभी भी बरकरार है, तो उसके हिसाब से आप लोग को शॉर्ट टर्म में अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। वन वीक के ऊपर बात किया जाए तो यहाँ पे भी आप लोग को एक दिखेगा कि जो कंसोलिडेशन के बाद अच्छा खासा ब्रेकआउट, तो उस ब्रेकआउट के हिसाब से भी आप लोग को अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट में रिटर्न मिल सकता है, बिकॉज इसमें भी इंटेंसिटी बरकरार है। और वन मंथ के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे भी जो क्रॉसओवर हो, होने के लिए कोशिश कर रहा है तो उस क्रॉसओवर के बाद यहाँ पे अच्छा खासा मुनाफा देख सकते हो। तो फर्दर नेक्स्ट टारगेट आप लोग यहाँ पे सोच सकते हो कि 160 का यहाँ पे नेक्स्ट टारगेट हो सकता है। उसको मैं कैसे निकाला वो भी मैं आपको बताऊंगा, करेक्ट। और यहाँ पे मैं जो मल्टीबैगर पैटर्न के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे मल्टीबैगर पैटर्न बिल्कुल भी बना नहीं हुआ है। इसका जो स्लोप है ये मिड टर्म जो क्या बोलते हैं आप लोग को, ये जो स्लोप जो है वो फ्लैट है, तो फ्लैटन पैटर्न में हम लोग को मल्टीबैगर पैटर्न का कोई भी चीज़ दिखने के लिए नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे पाँच गुना दस गुना टाइप के इस टाइप का एक्सपेक्टेशन मत रखना, बिकॉज इसमें पैटर्न ही वैसे बना नहीं है, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूंगा जो कैंडल स्टिक की, तो इसके हिसाब से यहाँ पे आप लोग को दिखेगा ये वाला जो आ, मैं आपको बताया था, सबसे पहला जो टारगेट होगा 132, उसके बाद जो टारगेट होगा 160, यहीं से ही मैं निकाला हुआ था जो प्राइस एक्शन स्ट्रैटेजी के हिसाब से। और जो यहाँ पे 151.10 दिखा रहा है जो कंफर्म टारगेट हो सकता है, राइट। तो उसके हिसाब से अगर आप लोग काम करोगे तो यहाँ पे अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हो। अगर फिबोनाची रिट्रेसमेंट यहाँ पे ड्रॉ करोगे तो आप लोग को और भी क्लैरिटी मिल जाएगा और उस क्लैरिटी के हिसाब से भी आप लोग को एक अच्छा खासा टारगेट मिल सकता है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि इस लेवल को टच करने के लिए जरूर कोशिश करेगा, बिकॉज इसका पास जो ग्रीन कैंडल बना हुआ है, इसको जूम कर दूं, यहाँ पे जो ग्रीन कैंडल बना हुआ है तो उसके हिसाब से यहाँ पे आप लोग को एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने के लिए मिल सकता है। और इसका जो ऊपर वाला जो टारगेट है, अभी शॉर्ट टर्म टारगेट जो है 147, इसको अचीव करेगा ही करेगा। उसके बाद 160 का टारगेट को भी अचीव आराम से कर सकता है, करेक्ट। और यहाँ पे मैं बात करूंगा निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट की। निफ्टी के साथ कोरिलेशन कोफिशिएंट निकल कर आता है 0.81, मतलब निफ्टी किसी किसी भी तरफ जो मूवमेंट करता है उसके हिसाब से इसका भी मूवमेंट बिल्कुल होनी चाहिए। और यहाँ पे अगर हो सकता है तो छोटा सा गिरावट दिखा सकता है, बिकॉज यहाँ पे जो डाइवर्जेंस बना हुआ है, ये जो डाइवर्जेंस का जो चार्ट है, अगर यहाँ पे हायर हाई बन रहा है, यहाँ पे लोअर हाई बन जाएगा तो आप लोग को एक छोटा सा गिरावट दिख सकता है। तो उस गिरावट को फायदा लेते हुए आप लोग वहाँ पे एंट्री कर सकते हो और आप लोग का स्टॉक में ऐड कर सकते हो, सो दैट आपको एक अच्छा खासा मुनाफा उसी में भी मिल सके, करेक्ट। और यहाँ पे जो हम लोग को कंक्लूजन पे लाने के लिए कोशिश करता है, जो कि हम लोग का power finance corporation के यहाँ पे हाइकन से स्टॉकेस्टिक आरएसआई में हम लोग देख लेते हैं, तो यहाँ पे गिरावट तो दिखाया हुआ है, उस गिरावट को रिस्पॉन्ड करते हुए यहाँ पे आप लोग को ओवर सोल्ड जोन में आने के लिए कोशिश जरूर कर रहा है। तो ओवर सोल्ड में जोन के आने के बाद यहाँ पे आप लोग को एक बाइंग अपॉर्चुनिटी जरूर मिलेगा। जो छोटा सा गिरावट होगा वो उसमें उसमें आप लोग अगर गिरावट होता है तो वहाँ पे आप लोग को और अपॉर्चुनिटी बनेगा, वहाँ से आप लोग एंटर कर सकते हो। और शॉर्ट टर्म के ऊपर बात कर लिया हम लोग, और मिड टर्म के ऊपर बात किया जाए तो ऑलरेडी ओवरबॉट जोन में चल रहा है, तो यहाँ पे हम लोग कोई भी मीडियम टर्म के हिसाब से बात किया जाए तो यहाँ पे उतना ज़्यादा हम लोग बुलिश नहीं होना चाहिए, राइट। लेकिन कोई भी सेलिंग सिग्नल नहीं आया हुआ तो इसके साथ बरकरार रहने का ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है। और वन मंथ के हिसाब से मिड रेंज के अंदर ही है, बैंड के अंदर ही है, तो यहाँ पे जो भी ट्रेंड चल रहा है उसको कंटिन्यू करने का ज़्यादा प्रतीत हो रहा है। तो ये था PFC का फंडामेंटल और Technical Analysis. कैसा लगा मेरे को एक बार कमेंट्स में जरूर बताना। और काफ़ी लोगों का कंप्लेन आता है कि वीडियो लंबा हो रहा है, लेकिन हर चीज़ को अगर हम लोग कवर अप करेंगे तो यहाँ पे वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा ही। और हम लोग को जैसे कि प्रैक्टिस है, मैं हर एक ही पैटर्न में मैं इसका एनालिसिस करता हूँ। जैसे कि सबसे पहले एनुअल रिपोर्ट, फिर आप लोग का हो गया फंडामेंटल और फिनेंशियल, उसके बाद टेक्निकल। तो जिस हिसाब से आपको आप लोग को चाहिए वहाँ तक स्किप करके आप लोग यहाँ पे अपना जो अपना रिक्वायर्ड जो एनालिसिस है वो देख सकते हो, राइट। आपका अपना अपना फैमिली का और अपना पोर्टफोलियो का ख्याल रखते रहिए और अगले वीडियो के लिए मेरे को इजाजत दीजिए। Thank you, thank you so much.